एक सत्य हरिश्चंद्र का पहला प्रस्तुतिकरण नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा नई दिल्ली द्वारा 15 नवंबर 1975 को रविंद्र भवन के खुले मंच पर एम के रैना के निर्देशन में हुआ। आइए जानते हैं इसके प्रमुख चरित्रों के बारे में। लौका Harishchandra, Devdhar Indra, Miss Padma and Shaivya, Jeetan Vishwamitra, Rohit Gopole Narad, Ranga Paturiya, Dom प्रजा, सिपाही चरवाहा, पुरोहित ब्राह्मण, हरिजन शूद्र, बनारस के लोग इत्यादि। प्रस्तावना। मंच पर गांव का एक दृश्य, बाईं ओर हरिजनों का कच्चा कुआं है, दाईं ओर पीछे स्वर्णों का कुआं। इस कुएं पर पुरोहित अपनी पूजा की तैयारी में लगा है, जैसे स्नान के बाद कुछ मंत्र पाठ कर रहा है। कुछ क्षणों के बाद घुमंतु, एक गरीब टूटा हुआ चमार, उधर पीछे से आता है, कुएं पर रुकता है। पुरोहित कुएं से जल भरा लोटा निकालता है। प्यासा घुमंतु पानी मांगता है। पुरोहित उसे देखकर दुत्कारता है, छी शूद्र कहीं का। कुएं पर चढ़ आया, भागता है या अपने ऊपर जल छिड़कता है और अपनी पूजा सामग्री के लिए हुई के लिए हुए वहीं चबूतरे पर कथा पूजा की तैयारी करता है। इसी समय गांव का भूतपूर्व जमींदार और आज का राजनेता देवधर दाईं ओर से आता है, चारों ओर देखकर फिर आगे बढ़ता है। उसके हाव भाव से लगता है वह बहुत परेशान और क्षुब्ध है। पुरोहित की ओर देखकर उसकी ओर बढ़ता है। पुरोहित झुककर प्रणाम करता है। दोनों में कुछ रहस्यमय बातें होती हैं। देवधर कुछ रुपए पुरोहित को देकर आगे निकल जाता है। हरिजन कुएं पर खड़ा लौका यह सारा दृश्य चुपचाप देखता है। घुमंतु जो इस बीच थका हुआ एक किनारे बैठ गया था, उठकर गाने लगता है। साहिब के के पांव बांधो घुंघरू, के के पांव रेशम डोर, चलत चलत अब रात बीती, सांचू तो कराए देव भेंट। लौका गा पड़ता है। मोरे पांव बांधो घुंघरू, मोरे पांव रेशम डोर, चलत चलत अब रात बीती, सांचू सो कराए देव भेंट। कच्चे कुएं की ओर से गरीब स्त्री पुरुष गाते हुए आते हैं। काका नाही भयो, काका नाही कियो, मारियो फूंकियो घर जलियो। उधर चबूतरे पर पुरोहित सत्यनारायण की कथा शुरू करता है। गांव के स्वर्ण लोग आकर बैठते हैं, कुछ चबूतरे के सामने और कुछ आगे दाईं ओर। गरीब लोग अपने कुएं के पास बैठे हैं। देवधर अपने साथी जीतन के साथ आते हैं। पुरोहित ततो लीलावती कन्या क्रोड़े कृतवास कृतवासरोध ह ततः लीलावती कन्या नष्टे स्वामिनी दुखिता। सो ऐसो भयो कि माता की माता लीलावती के ऐसे वचन सुनकर कन्या कलावती बिना प्रसाद पाए ही पति सुमिलन कूम चल दी। तो फिर याको मतलब का भयो, सत्यनारायण के प्रसाद की अवहेलना करने के कारण सत्यनारायण भगवान रुष्ट हो गए एवं कन्या कलावती और उसके पति के धन धान पति को धन धान्य एवं नाव सहितम नदी में डुबोयो दियो। तदुपरांत कन्या कलावती ने अपने पति को उधर नहीं पायो। देवधर, हाँ तो किसने कहा अब हमें देवधर बाबू की जरूरत नहीं है, देवधर बाबू को किसने बनाया?
गोपोले, भगवान ने बनाया? नहीं, जनता ने बनाया, सबने बनाया, तभी तो जनता को जनार्दन कहा गया है। वृद्ध, साहेब आप हमारे मालिक हैं, पर आपका मालिक कौन है? देवधर, जनता और तुम लोग। लौका, गुलाम भी कभी मालिक हुआ है? देवधर, समझ लो यह झूठा भ्रम फैल रहा है, मालिक जनता है। लौका, अगर जनता मालिक है तो सुनो, अब जनता तुम्हें नहीं चाहती है। देवधर, फिर किसे चाहती है? लौका कहता है, अपने आप को चाहती है, उसे चाहती है जो उसका हो, जिस पर उसका पूरा अधिकार हो। देवधर, मुझ पर अधिकार नहीं है क्या? लौका कहता है, नहीं। देवधर, नहीं तो नहीं, सुन लो कान खोलकर। जीतन कहता है, मेरे सपनों के भारत में जाति या धर्म के भेदों का कोई स्थान नहीं हो सकता, वह स्वराज्य होगा, स्वराज्य। देवधर, सच बात यह है कि यह मेरी जगह लेना चाहता है। है तुझ में यह हिम्मत? बड़ा चला है स्वप्न देखने, स्वराज्य का नाम लेने। कान खोलकर सुनो, जो मेरी सीधी सादी प्रजा को बहकाएगा उसे मैं जिंदा रहने दूंगा। पुरोहित, हताम सत्यविद्या सत्यदेवन भ्रांतो इहम सत्यमायाया सत्यम पूजा करिष्यामि। कन्या कलावती ने अपने पति की चरण पादुका के साथ सती होने को निश्चय किया। तब पुत्री का ऐसा निश्चय देख वह वैश्य स्त्री सहित शोकयुक्त हुआ। देवधर, अरे भाई मुझे समझाना, तू मुझे तुझे क्या चाहिए? गोपोले, बोल भाई बोल, पंछी को पिंजरा से खोल। लौका, हमारे लिए सारी चिंता आप करते हैं, यही आपकी राजनीति है। अगर हम अपनी चिंता खुद करें तो यही पंचों की जीत है। देवधर, तो कुएं के सारे मेंढक मिलकर आसमान के तारे तोड़ लाना चाहते हैं? जीतन, बाहर से कहीं कुएं से आवाज आई होगी। देवधर, याद रखो, जो बाहर से आता है वह स्वयं और स्वयं पर और पर्दा बन जाता है। लौका, ज्ञान भीतर से जागता है, वह आता नहीं है, जागता है, पर्दों को तोड़ता है। ये पंक्ति महत्वपूर्ण है, पूछी जा सकती है। जीतन, पता है किस किस से जुबान लड़ा रहा है? पुरोहित, इति श्री स्कंद स्कंद पुराणे रेवाखंडे सत्यनारायण व्रतम कथायाम चतुर्थाध्यायः। शंख बजाता है। देवधर, तुम सबको सत्यनारायण की सौगंध है, सच सच बताओ मामला क्या है? जीतन, यह लोगों को गुमराह करना चाहता है। देवधर, यह मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता। जीतन, तू समझता क्या है? लौका, गरीबों की मुफलिसी कहती है। वृद्ध, ई कैसा सुराज है भैया, इसे तो अंग्रेजी राज अच्छा रहा। लौका, और यहाँ की अमीरी कहती है। गपोले, कैसा बेकार का सड़ा लोक है, इसके लिए इतना किया जाता है, पर यह नमक हराम है। पुरोहित, सूतोवाच आसित्व गंधवजो राजा प्रजा पालन तत्परः एकदा सवनम गत्वा हत्वा बहुविधान पशून। गपोले, यह क्रांति की बात करता है और नहीं तो क्या? जीतन, भाई पहले अपना चेहरा तो जाकर देख। देवधर, क्रांति करेंगे, उसके लिए बड़ी ताकत चाहिए, पूरी व्यवस्था चाहिए। वह काम मेरी पार्टी कर सकती है, मैं कर सकता हूं। लौका, पंचो पूछो इनसे, यह हमारी ओर से अकेले क्यों क्रांति करना चाहते हैं, हमें क्यों नहीं करने देते? देवधर, करो, जरूर करो, मगर याद रखो जीतन, पर यह काम वही कर सकता है जिसमें आत्मगौरव हो, आत्मज्ञान हो और आत्मविश्वास हो। ई का चीज है भैया, इसके लिए भीतर आग चाहिए। मैं पता लगा रहा हूं वह आग सिर्फ ऊंची जाति के लोगों में है, नीचे के लोगों में वह आग हजारों साल पहले कुचलकर बुझा दी गई है। समझे कि और समझाऊं? लौका, हम समझ गए हैं, पर समझाते रहिए। देवधर, जीतन, गपोले, लौका तो नीची जाति का है क्या? लेकिन हाँ, इसके कर्म ऊंचे हैं। हम लोग ऊंची जाति के हैं, कर्म चाहे जैसा करें, सारा सवाल पूर्व जन्म का है। पुरोहित, इति अंगध्वजो राजा गोपा कुर्वन्ति संतुष्टा भुक्तिया अथ च उस पूजा को बिलोकी के राजा अंगध्वज सत्यनारायण की पूजा के समीप नहीं गए नहीं गयो एवं ना ही प्रणाम कियो। तत्पश्चात राजा ने प्रसाद को भी त्याग दियो, सो राजा अनेक दुखन को प्राप्त भयो। देवधर, तू जानता नहीं है मैं क्या हूं, शायद तुझे मेरी ताकत का पता नहीं है। मेरा इलाका है या मेरी जन्मभूमि है ये। मुझे कभी यहां अपनी ताकत दिखाने की जरूरत नहीं पड़ी। जब प्रेम से काम चल जाता है, तुझे पता है राजनीति ने इंसान का कितना कल्याण किया है, इसने आज़ादी दी है। लौका, नए गुलाम बनाने की। देवधर, बंद कर जबान अपनी। गपोले, देखता नहीं है पूजा हो रही है क्या? जीतन, राजनीति एक रोशनी है, अंधेरा मिटा देती है। गपोले, इस बात को जरा समझाकर कहिए, यह मान जाएगा, भला मानुस है। जीतन, जैसे टॉर्च की रोशनी होती है ना लौका, जिसके हाथ में होती है उसके लिए अंधेरा उजाला हो जाता है, लेकिन उससे दूर अंधकार और गहरा हो जाता है। पुरोहित, जो सत्यनारायण की कथा ध्यान से नहीं सुनता वह नष्ट हो जाता है। अंगध्वज राजा के सौ पुत्र और धन धान्य आदि नष्ट भयो। तब राजा बोला, हे हृतभाग्य मरो, मेरो सब कुछ सत्यनारायण ने नष्ट कियो। देवधर, मशीन देखा है ना, बिजली से चलती है, राजनीति वही बिजली है। आज जो इसकी जबान इतनी चल रही है उसी राजनीति से है। गपोले, पर यह तो साहब राजनीति के खिलाफ है क्या? जीतन, यही इसकी राजनीति है। गपोले, ठीक कह रहे हैं, यह कलयुग है, जब युग बदल जाएगा तब हम भी बदल जाएंगे क्या? पर सवाल यह है कि यह युग बदलेगा कैसे? क्या? वृद्ध, अब सुनो गपोले, पांडे की उल्टी सीधी बात कही। गपोले, पंचो सत्यनारायण की कथा सुनो, बेसी बकर बकर मत करो। क्यों? देवधर, कोई मेरे सामने आकर कहे मैं झूठा हूं, लौका सच्चा है, कोई बोलता क्यों नहीं? कोई बताए सच क्या है? जीतन, सच जैसी चीज नहीं होती, जो आज सच है वही कल झूठ हो जाएगा। हर क्षण पृथ्वी घूम रही है, हर चीज यहां बदल रही है, इसकी बात की कोई कीमत नहीं है। गपोले, कीमत है, यही तो बात है, पता लगाओ क्या है कीमत इसकी और भुगतान कर दो। वृद्ध, हेरे लौका, तू कुछ बोलता क्यों नहीं? कैसी कैसी बात कही हो रही है। लौका, अरे सबको टुकुर टुकुर देख रहा हूं। देवधर, यह क्या बोलेगा, जबान इसके मुंह में है। लौका, हाँ जबान तो आप लोगों ने छीन ली। देवधर, तो कहना क्या चाहिए तुझे, मांग मुझसे, आ अकेले में बात कर ले। लौका, अब अकेले में बात नहीं होगी। देवधर, कब किसने क्या मांगा मैंने नहीं दिया, बोलो बताओ, अब बोलते क्यों नहीं, मैं सबके सामने पूछता हूं क्या है कहो। घुमंतु गा पड़ता है, माया के मोहक बन की क्या कहूं, कहानी परदेसी भय है हंस के कह दोगे मेरी नादानी परदेसी। पुरोहित, इति वा कथिता विप्रा सत्यनारायण व्रतम यत्कृत्वा सर्व दुखेभ्यो मुक्तो भवति मानवः, विशेषतः कलयुगे सत्यपूजा फलप्रदा इति श्री स्कंद पुराणे रेवाखंडे सत्यनारायण व्रत कथायाम पंचमाध्याय। लौका, पंचो आप सबने बड़े ध्यान से भक्ति से सत्यनारायण की कथा सुनी। यही कथा हमारे बाप दादा बाबा पर बाबा सुनते चले आ रहे हैं। इसमें कहीं इसमें कही हुई सारी कथाएं हमें यह बताती हैं, जो सत्यनारायण की कथा नहीं सुनता वह तमाम पापों, दुखों और नाना प्रकार की विपत्तियों को प्राप्त होता है। पंचो, लेकिन यह कोई नहीं सुना सुनाता कि वह सत्यनारायण की कथा क्या है। जैसे अब तक हमें सिर्फ यह बताया गया है कि अपने से बड़ों का विरोध करने से क्या दंड मिलता है, पर कभी यह नहीं बताया गया कि विरोध क्या है। तो पंचो, मैं हाथ जोड़कर आप सबसे प्रार्थना करता हूं कि इसी इतवार को संध्या समय गिरे संध्या समय मेरे घर पधारिए, हम सब सत्यनारायण की कथा सुनेंगे। पंचो, न्योता कबूल हो, हाजिर है हल्दी सुपारी अक्षत। लौका सबको देता है, सिर्फ देवधर नहीं लेते। लौका सबको प्रणाम करके चला जाता है। देवधर, हट शूद्र लौका सत्यनारायण की कथा कहेगा, यह सरासर अधर्म है, हिंदू धर्म खतरे में है। लौका जानबूझकर हमारे शांत इलाके में सांप्रदायिक आग भड़काना चाहता है। सत्यनारायण की कथा हिंदू धर्म है, धर्म विश्वास है, उसी विश्वास पर यह नीच चोट करना चाह रहा है। भूख, शूद्र और अज्ञान, यह तीन धर्म साधना के बहुत बड़े विघ्न हैं। शतपथ ब्राह्मण और मनुस्मृति में कहा है कि अब्राह्मण और शूद्र ब्रह्म विद्या के अधिकारी नहीं। शूद्र को वेद के पढ़ने के सुनने की मनाही है। शूद्र शमशान समान है। यदि वो धर्म ग्रंथ पढ़ते सुनते पाया जाए तो उसकी जुबान काट देनी चाहिए, उसके कान को पिघले शीशे और लाख से भर देना चाहिए। जीभा छेदो धारणे शरीर भेदे शरीर भेदे। इन देवधर अपने लोगों के साथ अलग में इन इन गांवों में ब्राह्मणों को भड़का दो। चमार शूद्रों के खिलाफ सत्यनारायण की कथा लौका कहने जा रहा है। आग लगाने के लिए इतना काफी है। पुरोहित, उसका सर्व सत्यानाश होगा। बिना आरती लिए यज्ञ होम पूर्ण हुए, बिना प्रसाद पाए लौका चला गया। उसने जघन्य पाप किया, उस पर पाप का वज्र गिरेगा, उसका सर्वनाश होगा, जैसे कन्या कलावती का हुआ, जैसे राजा तुंगध्वज का हुआ, जैसे गपोले, जैसे जैसे क्या जैसे क्या। पुरोहित, जय लक्ष्मी नारायण, जय लक्ष्मी नारायण, जय लक्ष्मी रमणा, जय लक्ष्मी रमणा। पुरोहित के साथ लोग गाते हैं घंटा आरती संगीत, जय लक्ष्मी रमणा, जय लक्ष्मी रमणा, सत्यनारायण स्वामी जन पातक हरणा, जय लक्ष्मी रमणा। पहला दृश्य, लोग गा रहे हैं, जागो रे जागो दिया जलाओ, महल घुसा अब चोर, महल हला चोर रे, पलनिया डगमग डगमग डोल रे। सारे वातावरण में जल कोलाहल और संगीत भरा हुआ है। देवधर और जीतन आते हैं। देवधर, अरे वह सत्यनारायण की कथा कहाँ है? जीतन, कुछ नाच गाने का मेला लग रहा है। देवधर, बड़ा प्रपंची है लौका, गांव वालों को मूर्ख बनाना जानता है। इस मूर्ख को अब मैं सिखाऊंगा। यह गंवार देहाती मेरी जगह लेना चाहता है। जीतन, आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं? देवधर, तुम नहीं समझते, अगर इस तरह लोगों ने सोचना शुरू कर दिया तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। लोगों को भड़काकर हमारी बुनियाद ही उलट देना चाहता है। लोगों पर इसका प्रभाव है। कहता है राजनीति ने जीवन के मंदिर को उल्टे खड़ा कर दिया है, बड़ी खतरनाक बात है। जीतन, कैसे? देवधर, लौका चरित्रवान है, सबका विश्वास पात्र है। जीतन, चरित्र बर्बाद किया जा सकता है, विश्वास तोड़ा जा सकता है। देवधर, यह सच बोलता है, इसकी सच्चाई की पूरे इलाके में धाक है। जीतन, अगर लौका सत्य बोलता है फिर तो कोई डर ही नहीं है। देवधर, कैसे और क्यों? जीतन, बात यह है कि सत्य तो कोई अपने जीवन में जी नहीं पाता। सत्य के लिए उसे इम्तिहान देना पड़ता है, उसके लिए विपत्ति और बलिदान सहना पड़ता है, उसी में सारी जिंदगी खत्म। इधर आप मौज कीजिए। देवधर, तुम समझते नहीं, सच्चाई यह है कि जीतन, देवबाबू, हर सत्य परिवर्तनशील है, ऐसा महात्मा बुद्ध ने कहा है। देवधर, मगर लौका कहता है हर सत्य नया होता है, वह जिया जाता है, जो जिया ना जा सके वो सत्य नहीं मानता। जीतन, सोचिए भला, यहाँ कौन जी सका है अपने सत्य को? सत्य हरिश्चंद्र नहीं जी सके, सिर्फ यह साबित करने में कि वह सत्य हरिश्चंद्र है। सारी जिंदगी तबाह हो गई, सब कुछ बिक गया और राजा इंद्र बना रहा। देवधर, वाह वाह, खूब कही, यह तो सही है भाई, तुम खूब सोचते हो। लौका को सत्य की परीक्षा में डालकर बर्बाद कर दो, मैं तुम्हें मुंह मांगा इनाम दूंगा। जीतन, लौका ने कभी आपको कोई वचन दिया है? देवधर, उसमें क्या है, वचन ले लूंगा, आदमी शरीफ है। जीतन, फिर मैं देख लूंगा। गपोले नारद के भेष में आते हैं। देवधर, अरे गपोले, या क्या भेष बना लिया है? जीतन, अरे यह सत्यनारायण की कथा कहाँ है? गपोले, मुझे कुछ नहीं पता। क्या लौका तो नाटक खेलने जा रहा है? सत्य हरिश्चंद्र, मैं नारद का पाठ कर रहा हूं क्या? जीतन, लौका भी पाठ कर रहा है। गपोले, जी हाँ, हरिश्चंद्र का। देवधर, बात बन गई, वह कहाँ है? गपोले, ऐसा हुआ कि अब तक दो नटुए नहीं आए क्या? हरिजन और ब्राह्मणों में उधर दंगा हो गया है, गांव के गांव जल गए, आग बुझाने के लिए कुएं से पानी नहीं लेने दिया ब्राह्मण ठाकुरों ने, खूब की पिटाई, किसी की नाक काट ली, किसी की आंखें निकाली। देवधर अलग से, तो अपना काम शुरू हो गया है। जीतन, समझिए इधर भी मामला ठीक बैठेगा। देवधर प्रकट, उसे भेजो मेरे पास, नटुओं का प्रबंध मैं करता हूं। गोपोले भीतर जाते हैं। देवधर, गांव के लोग राजनीति के दांव पेच कभी नहीं समझ सकते, भावना पर जीते हैं, इन्हें भावना के ही डंडे से हांकिए। जीतन, पर यह हिंसा है। देवधर, भाई कितना समझाऊं तुम्हें। जीतन, तभी लौका उसके खिलाफ है। उधर घायल लोग आते हैं, कच्चे कुएं के पास कहराते हुए बैठते हैं। झोंपड़ियों से स्त्रियां आकर उन्हें संभालती हैं। देवधर, देखो जीतन गुरु, यही है तुम्हारी सारी दिक्कत, तुम झट सोच विचार करने लगते हो। देखो लौका का विश्वास जीतने के लिए सुनहरा मौका सामने है, उसके नटुए नहीं आए, एक नटुआ तुम बन जाओ और अगर लोग काफ़ी सिफारिश करें तो दूसरे नटुए का पार्ट मैं कर लूंगा और इसी बीच लौका से कई वचन भी ले लूंगा। यह सारा संसार नाटक है, किसने कहा है यह? लौका गोपोले के साथ आता है। लौका देरी के लिए क्षमा कीजिए। देवधर, अरे भाई वह सत्यनारायण की कथा कहाँ है? अच्छा किया इस झंझट में नहीं पड़े, वरना ये हिंदू लोग बड़े अंधविश्वासी पर कोई नया नाटक खेलते, थोड़ा चटकदार हुस्न और मारपीट, फिल्मी जमाना है ना। और फिर भाई जनता का मनोरंजन तो होना ही चाहिए। खैर बोलो क्या मदद चाहिए? लौका, विश्वामित्र और इंद्र का पाठ करने वाला कोई नहीं है। देवधर, भाई विश्वामित्र तो जीतन गुरु को बना लो। गपोले, और आप इंद्र बन जाइए क्या? देवधर बाबू। देवधर, भाई यूं मुझे नाटक से बहुत दिलचस्पी है, पर मेरे पास इतना वक्त नहीं है। गपोले, देखिए जनता जनार्दन अब प्रसन्न हो जाएगी क्या? देवधर, यह सच है, मैं जनता जनार्दन का हूं, पर मजबूर हूं, मेरे पास वक्त नहीं है। लौका, खैर हम बिना इंद्र के ही नाटक करेंगे। देवधर, नहीं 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 नहीं, यूं मैं तैयार हूं अगर तुम कहो। लौका, मैं क्या कह सकता हूं? देवधर, तुम बहुत भोले आदमी हो, चलो तुम्हारी खुशी के लिए कर लूंगा पाठ, मगर वह शैव्या का पाठ कौन कर रहा है? लौका, शैव्या के लिए नटुआ है। देवधर, देखो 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 देखो, वो पुराना जमाना गया जब नटुआ औरत का पाठ करता था। मेरी सेक्रेटरी है ओ miss Padma, come here. Padma आती है। देवधर, फर्स्ट क्लास हीरोइन है। गपोले, ठीक है, पतुरिया का पाठ कर लेंगी क्या? पद्मा, क्या? I don't like this देहाती ड्रामा। अलग से, पर ड्रामा मजेदार है। मेरी जिंदगी भी तो एक ड्रामा है, इतनी सजी रहती हूँ, बनी ठनी रहती हूँ, जो नहीं हूँ वही दूसरों के लिए हूँ। देवधर इंद्र हैं, मैं उसकी मेनका हूँ। देवधर देवराज हैं तो मैं उसकी उर्वशी हूँ। फर्स्ट क्लास चलेगा, फोक थिएटर में मेरी दिलचस्पी है। गपोले, वाह वाह क्या तेरी हस्ती है। पद्मा, पर थोड़ा नखरा तो करना ही पड़ेगा। ऐसे मान गई तो मिस पद्मा क्या हुई? देखिए सर, फोक थिएटर पसंद है मुझे, पर यह देहाती ड्रामा कतई पसंद नहीं। गपोले, अरे मान भी जावा, क्यों तरसावा। देवधर, जाइए आप लोग तैयारी कीजिए, मैं इन्हें समझाता हूं। सब अंदर जाते हैं। देवधर, देखो मिस पद्मा, यह मेरा काम है, समझी? लौका मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है, इसे अपने हुस्न की डोर से बांध लो। पद्मा, यह इतना आसान नहीं है। देवधर, पर लौका बदनाम तो हो सकता है, कई रात तक इस नाटक को चलाओ, इसे खत्म ही ना होने दो। आखिर सब नाटक ही तो है, जो इनाम कहोगा कहो कहोगी मैं दूंगा। पद्मा, thank you, स्वागत। हर कोई इसके लिए एक चीज़ है, इनके इस्तेमाल की चीज़। आखिर सब नाटक ही तो है इनके लिए, मेरे लिए वही जीवन है। शैव्या का चरित्र, आखिर यह नाटक किसका है? शैव्या के चरित्र का सत्य पाऊंगी। प्रकट, यस सर, मैं वैश्य, मैं शैव्या बनूंगी, जो कुछ बनना होगा बनो बनूंगी। पद्मा को संग लिए देवधर अंदर आते हैं। संगीत बजता है, रंग रंगा आता है। रंगा, महामुक्तिदायक अहम मंगल मोद निधान, सत्य हरिश्चंद्र का चरित सुनो लगाकर कान, सुनो लगाकर कान, ध्यान से दर्शन करो चरित्र वर्धन है, सुधा बूंद बरसावन चित आकर्षण सुखद सरन है। संगीत। रंगा, हरिश्चंद्र महाराज विदित हर लोक क्षेत्र क्षत्रधारी थे, मन वचन कर्मधारी ओ सत्ताधारी थे। संगीत रंगा का ही चलता रहता है। सतवादी का था सकल भूमंडल पर राज। इंद्र विश्वामित्र से कहते हैं, यत्न बता चिंता हरो मुनिवर दीनदयाल, वरना इंद्रासन ले गया हरिश्चंद्र भूपाल। नारद के भेष में गपोले दौड़े आते हैं। गपोले, अरे रे, ये क्या कर रहा है तू? क्या सारा नाटक तू गाकर सुना देगा तो हमारा क्या होगा? क्या? रंगा, भाई जो बात सब जानते हैं उसे दिखाने में क्या फायदा? गपोले, क्या? मैं समझा नहीं। रंगा, मतलब सतयुग में हरिश्चंद्र एक राजा थे। गपोले, राजा नहीं सत्यवादी राजा थे। रंगा, इंद्र को इससे कोई परेशानी? गपोले, यही थी उसकी नादानी। इंद्र ने विश्वामित्र से कहा, मुनिवर उसकी लो परीक्षा। गपोले, अच्छा। रंगा, विश्वामित्र बोले। गपोले, क्या बोले? जिसके भय से भुवन चौदह कांप रहे, सुर भी जिसके आज्ञाकारी हों, मेह बर से नहीं बिना उसके कहे, आप देवराज और एक नर से डरे, इंद्र का छीने सिंहासन एक हरिश्चंद्र क्या ऐसी माया रचूं, सत्य से वह डिगे और उसका ईमान दर दर बिके। दोनों साथ गाते हैं, ऐसी माया रचूं सत्य से वह डिगे और उसका ईमान दर दर बिके। गपोले, इसके बाद इसके बाद नारद आते हैं। आते हैं, नहीं मैं नारद मौजूद हूं, मेरा पाठ क्यों काटते हो? चंद्र टरे सूरज टरे, टरे जगत व्यवहार, पै दृढ़ व्रत हरिश्चंद्र को टरे न सत्य विचार। रंग बस, रंगा बस बस बस। गपोले, बस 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 क्या? इसके बाद नारद और विश्वामित्र में झगड़ा होता है। जीतन शुरू। जीतन गुरु विश्वामित्र का पाठ कर रहे हैं। आज मैं दिखाता हूं अपना जौहर। उन्हें छठी का दूध याद आ जाता, देवधर बाबू इंद्र बने हैं, कलयुग के इंद्र तो हैं ही। गपोले, तो ये कलयुग का नारद हूं क्या? तो मैं कलयुग का नारद हूं क्या? तो मैं जा रहा हूं। रंगा, अरे सुनिए, वह भी पाठ कर रही है इस नाटक में, इंद्र की मेनिका मिस पद्मा। गपोले, हाँ हाँ, तो फिर क्या हुआ? रंगा, विश्वामित्र की बचन सुन सुरपति ने आशीष गमन अयोध्या को कियो देकर अपनी आशीष। पूरी अयोध्या में राजा हरिश्चंद्र क्षत्रधारी थे, सचिव सभापद परिजन पुरजन आज्ञाकारी थे, नीति निपुण गुणवान वेद अनुकूल सदाचारी थे, रखते जिन पर दया निरंतर शंकर त्रिपुरारी थे। दोनों नीति पुराण गुणवान वेद अनुकूल सदाचारी थे, रखते जिन पर दया निरंतर शंकर त्रिपुरारी थे। गपोले थे, फिर क्या हुआ? रंगा, माया रचकर स्वप्न में लिया राज्य सबदान और दक्षिणा के लिए बिकते चले सुजान। संगीत। विश्वामित्र के बचन सुन सुन मान हिये आनंद काशी बिकने को चले महाराज हरिश्चंद्र। एक और विश्वामित्र के साथ हरिश्चंद्र, शैव्या और रोहि, रोहित चलते हुए दिखते हैं, दूसरी ओर गांव के लोग खड़े दिखते हैं। गांव के लोग, हरिचंद कहो तुम तब तक कहाँ बिकोगे, बोली बोलेगा कौन, हाट वह होगी कैसी, कौन उठाए डांट बाट वह होगी कैसी, देगा कीमत कौन भला, क्या बता सकोगे हरिश्चंद्र, माया रचकर जिसने ऐसा स्वप्न दिखाया, लूटा उसको दान जहां से जैसा पाया, वही खरीदेगा तुझको अब जहां बिकेगा हरिचंद। हरिचंद बिके हाय सतयुग की धर्म हाट में, त्रेता में ही बिके देवता लंक हाट में, भीष्म बिके आखिर द्वापर के राजपाट में, सभी बिकाऊ है कलयुग में कुछ भी ले लो, हरिचंद बोलो तुम किन दामों यहाँ बिकोगे हरिचंद। दानी बिके बाजार भिखारी दान बांटता, लूटे सकल बाजार उलट कर दाम मांगता, नदिया सूखी अब कैसे नाव चढ़ोगे, हरिचंद कहो तुम कब तक कहाँ बिकोगे। पहला अध्याय समाप्त। दूसरा दृश्य, सब पथ पर चल रहे हैं। रंगा राजा रानी सुत सहित सत्ताधारी गुणवान गाता है। रास्ते में बांसुरी बजाता हुआ एक चरवाहा मिलता है। बांसुरी का संगीत उभर कर पूरे वातावरण में छाने लगता है। हरिश्चंद्र, महर्षि विश्वामित्र क्या देख रहे हैं? विश्वामित्र, यह कौन है? शैव्या, रोहित पूछो इससे। रोहित, यह चरवाहा है। हरिचंद गा रहा है। विश्वामित्र, क्या? रोहित कहता है, गीत अपना अकेले कंठ से सहूंगा, सब कुछ भोगूंगा, इसी गीत के लिए उसके लिए अमन को बेच दूंगा, पर उसे नहीं बिकने दूंगा। विश्वामित्र, कितना महान है यह चरवाहा, सब मोह है उसका, उस पर फेंका हुआ किसी का माया जाल है, न जाने कब से दूसरों को देते देते फिर भी जो शेष बचा है उसी से तुम भयभीत हो, वह गा रहा है, किसी ने उस मंत्र से बांध रखा है। हरिश्चंद्र, रोहित इस तरह अपने संगीत से यह सबको फंसाता है, लोगों को बांधता है, महामायावी है। शैव्या, रोहित रोहित जैसे वह दान नहीं छल था, वैसे यह संगीत नहीं मायाजाल है। इसी संगीत से बहेलिया जंगल में शिकार करता है, जैसे दान का झूठा धर्म रचकर एक दूसरे को बेचता खरीदता है। हरिश्चंद्र, यह रोहित नहीं, उसकी प्रतिक्रिया बोल रही है, उसके अब संगीत भी छल लग रहा है, उसे संगीत भी अब छल लग रहा है। जब मैं उससे कहता हूं अपनी मर्यादा में रहो, रोहित, यह मर्यादा का पाठ किसका है? हरिश्चंद्र, यही है सत्यनारायण, कहीं कुछ दूसरा नहीं है। ऋषि विश्वामित्र हमारे साथ हैं। शैव्या, कैसे ऋषि, कैसे ज्ञानी, जिसे भूख हो राज सिंहासन की। हरिश्चंद्र, वह राजा ही कैसा जो सिंहासन से चिपका हो, वह कैसा मनुष्य जो देकर देना नहीं जानता। चलते हैं। विश्वामित्र, रोहित तुझे दान पर विश्वास है? रोहित कहता है नहीं। विश्वामित्र, सत्य पर? रोहित, मेरे लिए सत्य वह झूठ है जिसके लिए जीवन भर केवल विपत्तियां झेलनी पड़े, त्याग और बलिदान की सूली पर चढ़कर सत्य की परीक्षा देनी पड़े। मेरे लिए सत्य वही है जो सहज ही जीवन में जिया जाए।
जो जिया ना जा सके वह झूठ है, वह धोखा है। हरिश्चंद्र, तर्क मत करो रोहित, ऋषि महाज्ञानी है। रोहित, महाज्ञानी से दान धर्म के उस रहस्य का जा, इस, उस रहस्य को जानना चाहता हूं जिसके कारण एक लेने वाला बनता है, दूसरा देने वाला। विश्वामित्र, दाता से ही धर्म बनता है रोहित, धर्म के रहस्य को समझने के लिए धैर्य चाहिए। रोहित, मेरे धैर्य की कल्पना तुम नहीं कर सकते महर्षि। शैव्या, शांत रोहित। रोहित, माया रचकर धर्म बनाया, माया से फिर स्वप्न दिखाया, उसी स्वप्न में दान ले लिया, आंख खुली दक्षिणा बाकी, चले बेचने सबको काशी। रंगा गाता है, माया रचकर धर्म यात्रा चलती है। विश्वामित्र, लगता है आपके राज्य दीन से अयोध्या की प्रजा बहुत दुखी है। हरिश्चंद्र, अयोध्या के लोग मन के धरातल पर नहीं रहते, सारा राज्य प्रजा का ही था। विश्वामित्र, मन और दुख दोनों समान हैं। हरिश्चंद्र, अतृप्त वासनाओं का ही नाम है मन, और यही मन दुख की सृष्टि करता है। यह तो दृश्यमान जगत है, इसके भीतर भी एक दृश्य अदृश्य जगत है, दोनों गतिमान है। यहाँ हर वस्तु सबकी है और कोई भी वस्तु किसी की नहीं। यहाँ देकर ही पाया जाता है और त्याग कर ही भोगा जाता है। शैव्या, यह किसका अनुभव है? रोहित, मेरा नहीं है। शैव्या, मेरा भी यह अपना अनुभव नहीं है, बस सुनती चली आई हूं। रोहित, मेरे लिए मेरा अनुभव ही सत्य है। हरिश्चंद्र, अनुभव सनातन होता है। रोहित, अनुभव कोई व्यक्ति करता है, यात्रा चलती रहती है, फिर वही चरवाहा बांसुरी बजाता हुआ दिखता है। विश्वामित्र, क्यों, तुम क्या कहना चाहते हो? बांसुरी बजाता है। हरिश्चंद्र, उत्तर मिला। विश्वामित्र, क्या यह बोलता नहीं? हरिश्चंद्र, यह शब्दों के जगत से दूर अपने जीवन जगत में है। सुनो, अपने ब्रह्म तेज से यह उत्तर दे रहा है। बांसुरी बजाता हुआ चरवाहा चला जाता है। विश्वामित्र, हाँ मैंने सुना, जो शब्द जीवन में जिया गया है यह सारा जीवन उसी पर टिका है। वही जीवन है धरती, शब्द है आकाश, और जो शब्द हम बिना जिए बोलते हैं वह मात्र प्रतिध्वनि है। तो विश्वामित्र केवल शब्द है और जो जी रहा है वही सत्य हरिश्चंद्र है, नहीं यह असत्य है। हरिश्चंद्र, हम सब एक साथ हैं। विश्वामित्र, हम सब एक साथ हैं, काशी अब दूर नहीं है। हरिश्चंद्र, हम उसी पथ पर हैं। विश्वामित्र, नहीं, यह सारा जगत, यह सारी सृष्टि एक पदार्थ है जिसमें दो विरोधी तत्व हैं। उसी संघर्ष की धुरी पर सब कुछ गतिमान है, जो दृश्य है वही सत्य है। हरिश्चंद्र, द्वैत केवल दशा है मन की, सृष्टि की धुरी एक है। विश्वामित्र, देखना है काशी में धुरी कौन है, क्या है शब्दों में और सत्य कौन है। हरिश्चंद्र, मैं तर्क नहीं करता, काशी हो या अयोध्या कुछ फर्क नहीं पड़ता। संगीत रंगा गाता है, सत्य डिगाने के लिए गधी सूतन मुनिराज, जाल बिछाए हैं बहुत मगर सदा नहीं काज। अंत में मुनि रश्मा के चले डग तुरंत बढ़ा के, फट जाए गगन चाहे धरन रसातल जावे, हरिचंद नहीं सत कभी डिगावे।
दूसरा दृश्य समाप्त, तीसरा दृश्य आरंभ। देवधर आते हैं जीतन को पुकारते हुए। देवधर जीतन, ओ जीतन शुर गुरु, जीतन जीतन आते हैं। क्या है देवबाबू? देवधर, कहाँ फंस गए इस नाटक में? इससे तो अच्छा था लौका सत्यनारायण की कथा कहता और यहाँ ब्राह्मण और शूद्रों में मारपीट होती। लौका अब तक जेल में होता, गांव में आग लगकर बुझ गई। जीतन, लौका ने कहा हिंसा का जवाब हिंसा से मत दो भाइयों। सब उसकी बात सुनकर चुप रह गए। देवधर, लौका को उस दंगे से दंगे में झोंक देना चाहता, पर यह न यह न जाने कैसे बच गया, न जाने कैसे मेरी जलाई हुई आग बुझा देता है। अब मुझे कोई दूसरा उपाय करना होगा। जीतन, लौका कहता है देख रहा हूं हम कब तक कितना सह सकते हैं। देवधर, मैं दिखाऊंगा। विराम। जीतन, नाटक अच्छा नहीं लग रहा है। देवधर, पर मेरे पास इतना वक्त नहीं है। जीतन, आप आइए ना, अपना काम देखिए। देवधर, लौका को खत्म कर, करने के अलावा भी और कोई और काम है। जीतन, ऐसा मत सोचिए, लौका केवल नाटक कर रहा है। देवधर, पर सारा नाटक तो मेरी वजह से हो रहा है। समझने की कोशिश करो जीतन गुरु, मैं ही यह नाटक खेल रहा हूं, क्या समझे? जीतन, वही समझने की कोशिश कर रहा हूं। देवधर, और अब चाहूं तो इस नाटक का पर्दा गिरा सकता हूं, सब हाथ का खेल है मेरे, सत्यनारायण की कथा मेरे पास है। यही तो लौका कहता है। देवधर, यही तो असली समस्या है, यह बात लौका क्यों कहता है? जीतन, वह सोचता। देवधर, सोचने विचारने का काम मेरा है। जीतन, यह रहस्य अब मेरी समझ में आया विश्वामित्र बनकर। देवधर, अब आगे यह नाटक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता। अब आपके चाहने पर क्यों होता है? हुआ है, होता है और होगा, ऐसा क्यों है? बकवास बंद करो, यह नाटक है, मुझे इसका पता नहीं था। जैसे जैसे विश्वामित्र के चरित्र में बैठता जा रहा हूं, लगता है मैं अपने से आमने सामने हो रहा हूं। मैं क्या कहूं, लौका क्या है, आप क्या हैं, इसे देखने लगा हूं। देवधर, मैं उसे जानता हूं, वह मेरा दुश्मन है, पर आप अपने आप को नहीं जानते। तुम्हारा दिमाग खराब हो रहा है। मुझे लगता है जो मैं सोचता हूं वह मेरा अनुभव नहीं है, तुम्हारा अनुभव है क्या? जीतन, अनुभव के बाद ही बता सकूंगा। देवधर, मेरा अनुभव है, लौका बदमाश है। जीतन, पर यह सच नहीं है। देवधर, सच जैसी कोई चीज नहीं है, यही मैं सोचता था, पर यह मेरा अनुभव नहीं था। जो आप सोचते थे वही मुझे विश्वास करना पड़ता था। देवधर, मैं अब भी कहता हूं सत्य जैसी कोई चीज नहीं है। जीतन, अर्थात सब कुछ असत्य है? देवधर, केवल शक्ति को छोड़कर। जीतन, शक्ति माने कुछ चंद ऊंचे लोगों की राजनीति। देवधर, केवल मैं। जीतन, वही मैं इंद्र है। देवधर, जीतन खबरदार। जीतन, मैं कुछ देख रहा हूं। क्या? जो झूठ है वह क्यों सच दिखता है? जो शक्तिशाली है वही क्यों इतना डरता है? जो है नहीं पर दिखता है, दोष हमारी ही आंखों का है। गपोले आते हैं। गपोले, आप यहां खड़े रहे हैं, आप यहां खड़े हैं, उधर विश्वामित्र की तलाश हो रही है। क्या पर्दा उठाने उठने को है? काशी क्या का सीन आ गया क्या? देवधर, काशी में क्या होगा? गपोले, हरिश्चंद्र डोम के हाथ बिक जाएगा। देवधर, फिर? गपोले, उधर रोहित की मौत होगी क्या? शैव्या उसकी लाश को मरघट पर ले जाएगी, हरिश्चंद्र मरघट का कर मांगेगा और उसके सत्य की परीक्षा ली जाएगी। हरिश्चंद्र परिवार सहित स्वर्ग को प्राप्त हो जाएगा क्या? देवधर, फिर फिर क्या, खेल खत्म, पैसा हजम, आप रहे कायम, हरिश्चंद्र को मिले स्वर्ग। देवधर, फिर तो बहुत अच्छा है। क्यों जीतन, कुछ और तो नहीं है इस नाटक में? जीतन, सारा नाटक तो हम ही लोगों का बनाया हुआ है। देवधर, आहा हा हा, वन मेरी वन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक खास बात हाथ लग गई। शूद्र लौका हरिश्चंद्र का पाठ कैसे कर सकता है? यह गौर करने की बात है। राजा महाराजा देवता पंच स्वरूपों का अभिनय करने वालों का चयन केवल ब्राह्मण जाति में से ही होता है। गपोले परस्पर, यह बात तो सही है, यह तो परंपरा से चला आया है। शूद्र ऋषि मुनि देवता का पाठ नहीं कर सकता। माई, क्यों नहीं? देवधर, तू कहां से टपक पड़ी? माई, किसी का कोई डर है का? बैठ जाती है। देवधर, ए पागल बुढ़िया, वह जगह तेरे बैठने की नहीं है, खींचकर बाहर फेंक दो। गपोले, सरकार मजेदार है नौटंकी, सवा शेर पर छटंकी, यह कहते हुए मुझे होता है सदमा, अब तक कुछ नहीं कर पाई मिस पद्मा। देवधर पुकारते हैं, मिस पद्मा, अरे ओ पद्मा। गपोले, पद्मा देवी सुनिए, सरकार की बात को सुनिए, दो में से एक को चुनिए, नहीं तो सिर धुनिए। पद्मा आती है। देवधर, कहाँ हो सुंदरी, अब तक तुम्हारा कोई जौहर नहीं देखने को मिला। कोई नाच गाना करो, हुस्न का जादू फैलाओ, बिजली गिराओ, लौका को बुलाओ, फंसाओ, बड़ा हरिश्चंद्र बना फिरता है। पद्मा स्वागत, इसके लिए अपना हुस्न बेचो, यही इसका काम है। पता नहीं ये किस किस का चीज का दलाल है। इसका स्वाद उसकी शक्ति है, इसके लिए स्त्री जादू है, औरत बिजली है, लौका मनुष्य नहीं शूद्र है। प्रकट, हाँ क्यों नहीं, हुस्न का जादू मारूंगी, जवानी की बिजली गिराऊंगी। संगीत, पद्मा नाचती हुई गाती है। नजर लगी राजा तोरे बंगले में, जो मैं होती हूँ राजा बेला चमेली, गम की रहती हूँ राजा तोरे बंगले में, जो मैं होती हूँ राजा कारी कोयलिया, कुही रही रहती हूँ राजा तोरे बंगले में, जो मैं होती हूँ राजा काली बदलिया, बरसी रहती हूँ राजा तोरे बंगले में। नजर लागी। चौथा दृश्य, तीसरा दृश्य समाप्त। काशी का बाजार, दुकानें लगी हैं, चीजों को बेचने वाली आवाजें लगा रहे हैं। एक और काशी के प्रसिद्ध पतुरिया का कोठा है। फूल वाला, अरी गुलमेहरी वारी ओ फुलवारी, फूल रही कलियां, अरी चलू बाग तमासे, ओ भाला मानस तोरन दे कलियां। पटहार, अरी सिरम का जरा जूरा मांग सिंदूरा, मोतिन मांग भरी, अरी दरियाई चोली ठीक किनारी ऊपर पटसारी, असी अतरस का लहंगा मोल महंगा ऊपर चदरिया। तमोली, काशी का पान जोड़ी शंकर पार वाली सुजान, पान मगही का कील कांटा जड़ाओ कगही की, पान चुरमुरा है असली जवानी पे चढ़ा है। भांग वाला, शिवशंकर हरा हरा, एक गोली में पूरा ब्रह्मांड भरा, नवरत्न पड़ा शिव जतन किया, बम भोले गुपचुप।
मत रहे चुप चुप काट दे लहासी राजा, बजन दे सब और बाजा। नारंगी वाला, नारंगी ले नारंगी, मन जोड़े नारंगी, तन जोड़े नारंगी, आनंद बाग की नारंगी, मैं तो पिया के संग रंगी, मैं तो भूली लेकर संगी, हाय रे हाथ रंग तरा, नैन मारे संग तरा, दोनों हाथों में लो नारंगी। भांग वाला, दोनों हाथों से लो भंग, नारंगी के संग। भांग वाला, बम भोले भंग भोले। नारंगी वाला, नारंगी संतोले। पुतरिया के कोठे पर संगीत उभरता है, पुतरिया दिखती है। कुटनी, हाय मेरी भी बात सुन ले, आवो आवो प्यारे, ऐसे क्यों कतराए हो, काहे चलो छां से छां मिलाए हो, हाय जिय को मरम तुम साफ कहत किन, काहे फिरत मन राय हो, ए हो छैला भैया लुभायो उतमन उत जोबन, चलो नयो लुभायो हो। एक छैला आता है, छैला आए हाय मोसो जिया चढ़ल नहीं जाई हो, बिनु प्यारी जिया अकुलाई हो, छिन्न छिन्न बढ़त बिरह तन सजनी, कटे न हाय वियोग की रजनी। कुटनी, हाय छैला छम छम छम, ऐसी नारी निकारे दम, किधर तेरा ध्यान ऊपर देख पुतरिया, अरियो कोई जातन देखा कवन लाल से जरिया। छैला पतुरिया को देखकर, अरे नखड़ा करू थोड़ा, राम निहारो लागन दे छतिया, ओ मालिन दे एक गजरा, हाय तेरी आंखें को गजरा, आहा गजब की रसीली कमर की पतरिया। एक ब्राह्मण आता है, ब्राह्मण, शिव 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 शंभू शिव शंभू, संतोला नहीं नींबू, अरी सौ साठ रजाइयाँ सोलह पावरियाँ, सारी रैन पुकारा जाड़न हम मारियाँ, दर्शन देव नवेली लज्जिन हम मरियाँ। भंग पिए एक गुंडा आता है। गुंडा, चुप वे भड़ुए का साला महल में शोर गया, अरे राजन का बेटा महल में रंग किया। पुतरिया नाचती है गाती है, लाखों के बोल सहे सांवरिया तेरे लिए मैं लाखों के बोल सहे। सारा बाजार गमक उठता है। थोड़ी देर बाद अकेले नारद आते हैं, उन्हें देखते ही सारा वातावरण शांत हो जाता है। नारद, नारायण नमो नारायण। नारद की बात सुनो ध्यान से, काशी के दुकानदारों, व्यापारी, खरीदारों, ठग चोर उचक्को गुंडा पहलवान छैला सुनो, नाट्यशास्त्र संगीत शास्त्र विद्या काम शास्त्र उच्चाटन तंत्र मंत्र के विशारदो सुनो, वीरता मृगया पटुता के धनी मानी सुनो, नृत्य आचार्य कटुनी विकराला राजसेवी विलासी भट्टपुत्र चिंतामणि सेठ व्यापारी बिट नकर नर नरवक नट जुआरियो सुनो, रंगशाला महल मंदिर अटारी पान गोष्ठी से लेकर सुरा सुंदरी भंग गोष्ठी के रसिको सुनो। गुंडा, अरे रे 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 ब्राह्मण बचो नारद से, नारद से बचो। कुटनी, क्यों भला, नारद की बात तो सुनो। ब्राह्मण, किसी आग में तेल डालने आए होंगे। नारंगी वाला, अरे नारंगी देख नारंगी। कुटनी, ऊपर देख हरिगंगी। गुंडा, मार गोरी नैना फटी जाए बदरा। पान वाला, गुरु सावधान या नारद है। ब्राह्मण, एक बार ऐसा हुआ कि यही नारद जी गए शंकर भगवान के पास। शंकर जी समाधि लगाए तपस्या में मगन, वहां इनकी कोई दाल न गली, सो लपक कर पहुंचे पार्वती के पास, लगे बड़ाई करने शंकर भगवान की और प्रेम करा दिया पार्वती का बम भोले भोलेनाथ से। फिर पहुंचे पार्वती के माता पिता के पास, लगा दी आग, आपकी बेटी एक पागल भिखारी से विवाह करने जा रही है, सो मच गया हुड़दंग। यह है नारद का रंग। नारद, नारायण नमो नारायण नारायण। कई लोग, सो बात का है जी, नारद, दान दक्षिणा के लिए विश्वामित्र सताए, काशी बिकने के लिए हरिश्चंद्र हैं आए। विश्वामित्र के साथ हरिश्चंद्र, शैव्या और रोहित आते हैं। रंगा, बेचे प्राणी तीन यह आज सारे बाजार, तीन सहस्त्र स्वर्ण मुद्रा की इनको है दरकार। बिक रहे हैं ये प्राणी तीन जैसे जिसे दरकार हो चला आए। नगर काशी के सभी नरनार, खरीदो जिसका है है विचार। बिक रहे हैं ये प्राणी तीन जिसे दरकार हो चले आए। नहीं है कुछ मोल तोल, तीन सहस्त्र स्वर्ण मुद्रा के बोल, जरूरत जिसको है ले जाए। बिक रहे हैं ये प्राणी तीन जिसे दरकार हो चला जाए। काशी के लोग घिर आते हैं। एक डोम आकर हरिश्चंद्र को देखता है। डोम, पंचो मैंने कर लिया है इसे पसंद तत्काल, इस नर का क्या है मूल मुनिवर दीन दयाल, मुनिवर दीन दयाल बताओ सत्यमूल इस नर का। डोम है मेरा नाम और है ठेका मरघट पर का। दो सहस्त्र स्वर्ण मुद्रा लो कमी नहीं है मुझे धन की, हरिश्चंद्र को चाकर राखूं है बस इच्छा मन की। विश्वामित्र, लाओ स्वर्ण मुद्राएं गिनो। शैव्या, नहीं नहीं ऐसा नहीं होने दूंगी, पहले मैं बिकूंगी। हरिश्चंद्र, कौन कब बिका क्या अंतर है। शैव्या, है है है। हरिश्चंद्र सुनो। शैव्या, एक दिन आपने ही कहा था वह एक दिन आएगा जब मुझे आगे चलना होगा, मुझे पति धर्म से भी ऊपर उठकर बलि धर्म तक पहुंचना होगा। हरिश्चंद्र, तुम वहां पहुंच चुकी हो। शैव्या, अपने आप से पहले आपको किसी कीमत पर नहीं बिकने दूंगी। हरिश्चंद्र, नहीं, पुरुष के सामने स्त्री नहीं बिक सकती। शैव्या, स्त्रीत्व से बड़ा स्त्री का व्यक्तित्व है। हरिश्चंद्र, वह तुम्हें प्राप्त है। शैव्या, तो बिकती हूँ, अपने हृदय से समस्त संकोच और दुराव को हटाकर बिकती हूँ। सुनो, जब तक खरीदना धर्म है बिकना धर्म बना रहेगा। यदि एक के प्रति धर्म करने के लिए दूसरे के प्रति अधर्म करना पड़े तो जिसे हम धर्म समझते हैं वह अधर्म है, मुझे वह भी स्वीकार है। सबके कल्याण के लिए भी झूठ बोलना पड़े तो वह धर्म नहीं अधर्म रहेगा, फिर भी मुझे स्वीकार है। एक ही शक्ति दूसरों की मुक्ति देगी, यह झूठ है, उस मुक्ति में परतंत्रता के बीज होंगे, फिर भी मुझे स्वीकार है। जो भीतर है वही है बाहर। यदि दोनों के बीच आज यह विरोध की स्थिति है तो इसका उत्तर दान नहीं बलिदान होगा। हरिश्चंद्र, अनंत आकाश में जितने जीव हैं उन्हीं की मुक्ति हमारी मुक्ति है। विश्वामित्र, क्या रखा है, तुम अब भी अपनी बात बदल सकते हो। जिसे स्वीकारा है उसे स्वीकार कर सकते हो, जिसे अस्वीकारा है उसे स्वीकार कर सकते हो। हरिश्चंद्र, शब्द जाल शब्द जाल हमारी दुनिया नहीं है। विश्वामित्र, तुम्हारी जो भी दुनिया हो, तुम जहां जहां जाओगे संघर्ष तुम्हारा पीछा करता रहेगा। रोहित, फिर भी हमें कोई अलग नहीं कर सकता। विश्वामित्र, अलगाव है तभी तो संघर्ष है। हरिश्चंद्र, तो तुम्हारे लिए जो संघर्ष है वही मेरे लिए शांति है। विश्वामित्र, फिर वह एक कहाँ है? रोहित, जो तुम हो वही देखते हो, पर जो है उसे देखने के लिए आकाश से पृथ्वी पर आना होता है। हरिश्चंद्र, और यहाँ के पाप ताप माथे पर रखकर बहुत दूर जाना पड़ता है। विश्वामित्र, नारद, नारद, हरिनारायण। विश्वामित्र, दक्षिणा के लिए विलंब हो रहा है। नारद, देखो ना, विलंब करते हैं स्वयं, कहते भी हैं स्वयं, और जब मैं कहता हूँ तो घूरते ही हैं स्वयं। परम आनंद, परम आनंद। नारंगी वाली, हे, यह तो बड़ा मुर्रा लग रहा है। गुंडा, बड़े घोटे हैं गुरु, परम योगी हैं। ब्राह्मण, अरे चुपो चुपो, परम योगी है योगी। नारद, नहीं भाई, सब गप है। अरे गुरु, एक बीड़ा पान तो दिखवा दिखा खिवाया हो। नारंगी वाली, हमार नौरंगिया।
नारद, राजा हो हमें तिनको अच्छा नहीं लागत नारंगी। नारंगी वाली है, है बड़ा मुरहा हवे। ब्राह्मण, अरे इनकी यह मुराही झाड़ने के लिए तो विष्णु भगवान ने एक बार उनका सारा चेहरा ही बंदर का बना दिया था। नारद, हे भाई तू कहाँ से आया गया आया गया बीच में गप झाड़ने? ब्राह्मण, मैं एक शुद्ध ब्राह्मण हूं महाराज। नारद, नारायण नारायण, यह शुद्ध फुद्ध क्या होता है गुरु? सही सही बतावा, जैसे हम पूछी आज स्नान किया है। पान वाला, खूब पहचानियो का कहना। ब्राह्मण, आज स्नान ध्यान मना है, आज है अमावसी पुनवासी। छैला, भूखे पेट यहां कोई नहीं करता, ऐसी है काशी। गुंडा, अरे तुम सब तुम सच बोलियो मामा। भांग वाला, तुहे का तू मारपीट के करियो अपना कामा, कोई का खाना कोई की रंडी कोई जा पगड़ी जामा। कुटनी, उदिल बालम दूर गए अब, सुरहो दंड इक्यासी। कई लोग एक साथ, भूखे पेट कोई नहीं सोवे ऐसी है ई काशी। छैला नाच पड़ता है, काशी बम भोले काशी बम भोले। इस बोल पर पतुरिया नाचती हुई आती है। रंगा, इधर राजा से मुनि से कह रही रानी थी बिलखाए, उधर परम सुंदरी पतुरिया कहने लगी हरसाए। पुतरिया, बार बार झुककर करूं विश्वामित्र प्रणाम, मैं काशी की नगर वधु रूपा मेरो नाम। रंगा, एक सहस्त्र स्वर्ण मुद्रा है इस अबला का मोल, लेना है तुझको अगर गांठ गिरह की खोल। पतुरिया, यह लीजिए उतनी स्वर्ण मुद्राओं की एक थैली। विश्वामित्र, संभालो, अब यह तुम्हारी है। डोम, लीजिए दो थैलियां, यह अब राजा मेरा है। विश्वामित्र, अब मुझसे दक्षिणा मुक्त हो गए राजा हरिश्चंद्र, पर अब भी समय है, हाँ को न कहने का, हाँ को न कहने का और न को हाँ कहने का। रोहित, तुम्हारी भूख अभी भी नहीं मिटी? विश्वामित्र, सोच लो हरिश्चंद्र, मैं अब भी तुम्हारा हित चाहता हूं। रोहित, हर राजा ने सदा यही कहकर प्रजा को ठगा है। हरिश्चंद्र, शांत रोहित। विश्वामित्र, पतुरिया के हाथों ऐसी पतिव्रता शीलवती स्त्री बिक जाए, फिर वह धर्म बेचेगा कैसे, बचेगा कैसे, जिसके लिए सब कुछ किया। वह शैव्या कहाँ रह जाएगी जो तुम्हारी धर्मपत्नी है? उसके नारी धर्म की रक्षा तुम्हारा कर्म है। नारद, अब बताओ, नारद मैं हूं कि नारद है विश्वामित्र? विश्वामित्र, और तुम स्वयं बिककर चांडाल के घर जा रहे हो? जैसे आज से शैव्या पतुरिया होगी, उसी तरह आज से हरिश्चंद्र चांडाल होगा। हरिश्चंद्र, बताइए आपके इस कष्ट को कैसे दूर कर सकता हूं? विश्वामित्र, मेरा कष्ट? हरिश्चंद्र, क्योंकि ऐसा आप सोच रहे हैं, यह डोम यह पतुरिया, ये लोग कहाँ के हैं, कैसे आए? मेरी तरह एक क्षण इनके भी जीवन में आया होगा जहां इन्हें बिक जाना पड़ा होगा। जब तक खरीदने वाला रहेगा कभी ना कभी सबको बिकना पड़ेगा, उसे भी जो खरीद रहा है। मैं ही डोम हूँ, मैं ही हरिश्चंद्र हूँ, मैं ही शैव्या हूँ, मैं ही पत, पतुरिया हूँ, पर मैं किसी की रक्षा नहीं कर सकता। शैव्या स्वयं रक्षा करे अपनी, पतुरिया स्वयं रक्षक है अपनी, स्वयं अपनी रक्षा करे हरिश्चंद्र।
विश्वामित्र, अपने अहंकार के लिए स्वयं अपने आप दूसरों को भी बेच देता है, फिर सारी ज़िम्मेदारी उन्हीं पर ठोक देना। हरिश्चंद्र, अहंकार की पहचान तर्क है, उसकी जड़ में भय है, अपूर्णता है, केवल कर्म आस्था का परिचय है। विश्वामित्र, वह कर्म जो स्वयं को दूसरों को धर्मच्युत कर दे, कहाँ की आस्था है। हरिश्चंद्र, स्वयं अपने धर्म की चिंता करो ऋषिराज। विश्वामित्र, मैं अटल हूँ अपने धर्म पर। हरिश्चंद्र, फिर दूसरों की चिंता क्यों? रोहित, आपको सर्वस्व दान में मिल गया, दक्षिणा भी मिल गई, अब हमारी चिंता क्यों? विश्वामित्र, निर्मम पिता ने अपने अहंकार में पुत्र को अनाथ कर दिया। रोहित, आश्चर्य है, यह अब चिंता तुम कर रहे हो। नारद, हमारा धर्म ही है दूसरों की चिंता करना और अपनी सेवा करना। ब्राह्मण, भाई झगड़ा खत्म करो, रोहित को मैं खरीद लेता हूं। भाई बोल, क्या है तेरा मोल? शैव्या, यह अनमोल है, मेरा पुत्र मेरे साथ रहेगा। पतुरिया, मेरे कोठे का पहरा देगा, इसे उचित वेतन मिलेगा। विश्वामित्र, नहीं, रोहित को मैं अपने साथ ले जाऊंगा, रोहित मेरी प्रजा है, जो शेष बचा है वह राज्य की संपत्ति है। ब्राह्मण, धर्मशास्त्र कहता है जो शेष बचा है वह ब्राह्मण की संपत्ति है, इसे मैं ले जाऊंगा। नारद, क्या दोगे? यह सबसे ज्यादा कीमती है। ब्राह्मण, धन दौलत मेरे लिए हाथ की मैल है, रोहित अब मेरी गैल है। नारद, काशी राज्य शिव का है। विश्वामित्र, पर यह अयोध्या की संतान है। रोहित, मैं हूं हरिश्चंद्र पुत्र, अब प्रजा मैं शिव की हूं। तुम्हारी परीक्षा अब पूरी हुई ऋषिराज, जाओ राज्य करो अयोध्या में। विश्वामित्र, मैं तुम्हें काशी में इस तरह स्वतंत्र नहीं छोड़ सकता, हो सकता है तुम मेरे विरुद्ध यहाँ षड्यंत्र करो, पिता का प्रतिशोध लो मुझसे, अयोध्या का राज्य वापस लेने के लिए मुझ पर आक्रमण करो। रोहित, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? हरिश्चंद्र, तुम विश्वामित्र भी हो सकते हो। रोहित एकाएक पिता को देखता रह जाता है। विश्वामित्र, मेरे पास इतना समय नहीं। रोहित, तो मैं सत्य हरिश्चंद्र भी हो सकता हूं। हरिश्चंद्र, सिर्फ कह देने से कुछ नहीं होता। रोहित, क्या कह देने से ही तो यहां सब कुछ हो गया? हरिश्चंद्र, एक स्वप्न से जगा हूं, जागते ही दिखाई पड़ा स्वप्न में मैं ही भागीदार था और देखने वाला भी मैं ही था। जब तक स्वप्न में था देखने वाला गायब था, केवल भागीदार रह गया था। अब देखता हूं केवल देखने वाला ही था। रोहित, मेरे लिए यह संसार स्वप्न नहीं। हरिश्चंद्र, स्वप्न जैसा है, जिसे हमने मैं जाना है वह वास्तविक नहीं, इसे जो जान रहा है वही है वास्तविक। सबको समान देखने वाला ही सबसे मुक्त और सबसे अतीत है। जो है वही है, बाहों में भर लेता है। हाँ, जो है वही है। रोहित साश्चर्य, पिताश्री। हरिश्चंद्र, जो है वही है। विश्वामित्र, चलो मुझे विलंब हो रहा है। रोहित, हे ईश्वर, हे पिताश्री, हे जननी, जिसे सब कुछ दे दिया उसे विश्वास भी दो। विश्वामित्र, मैं सर्वज्ञ विश, विश, विश्वास विश्वामित्र हूँ। रोहित, काश तुम जान पाते मेरे परम पूज्य ऋषि, मैं स्वयं तुम्हारे धैर्य की अंतिम परीक्षा हूँ। यहाँ जो कुछ भी योग्य है उसे देकर ही माता पिताश्री के साथ हम सब ने भोगा है। पिता का निष्काम दान हम सब का वही योग है। पहचानो मुझे सर्वज्ञ विश्वामित्र, मैं तुम्हारा द्रोही नहीं, तुम्हारा ही एक पुत्र हूँ। विश्वामित्र, साधुवाद, मैं अब प्रसन्न हूँ रोहित। हरिश्चंद्र, परीक्षा पर अभी शेष है। विश्वामित्र, जब यह पता है तब भी परीक्षा क्यों? हरिश्चंद्र, उसी लक्ष्य की ओर जाने के लिए। विश्वामित्र, वह लक्ष्य या तो निराकार है, शून्य है, अज्ञेय है या परम शक्तिशाली अजर अमर होने का है। हरिश्चंद्र, नहीं, वह लक्ष्य अपने से नहीं, कहीं दूर नहीं है, वही हर क्षण है। विश्वामित्र, क्या है वह? हरिश्चंद्र, जिसमें हम हैं उसमें ही न रहने का अनुभव करते जाना वही है। कैसे? एक को प्राप्त कर उस ओर चलने का प्रयत्न करते ही अभ्यासी को दूसरा तत्व सहज ही प्राप्त होता है। ऋषिवर, विश्वास करो, निश्चिंत हो जाओ, जहां तुम हमें छोड़कर जा रहे हो वहीं से हमारा साथ प्रारंभ हो रहा है, हम सब एक साथ हैं। विश्वामित्र, आहा, धन्य हो। नारद, धन्य हो विश्वामित्र। सब गाते हैं, इस माया जग में धन्य है ऐसे धर्मी इंसान को, इस धर्मी को जिसने दौलत धन को छोड़ा, छत्र व सिंहासन को। चौथा दृश्य समाप्त। पांचवा दृश्य आरंभ। देवधर आते हैं। देवधर, जीतन, उधर अंधेरे में खड़ा क्या देख रहे थे? अब तक क्या देख रहे हो? उधर अंधेरा है, अंधेरा देखने की चीज नहीं होती। मुझे देखो मेरी तरह, अब तो नाटक खत्म हुआ। जीतन, पता नहीं। देवधर, अब तो तुम्हारा पाठ खत्म हुआ ना, चलो मेरे साथ, लौका को खत्म करने का पूरा इंतजाम मैंने कर लिया है। जीतन, क्या? देवधर, एक दूसरी योजना बना ली है, इस बार हिंदू मुसलमानों में लड़ाई होगी, लौका उसमें भस्म होगा। जीतन, लौका के साथ जनता नहीं जलेगी। देवधर, जब आग लगती है तो कीड़े पतंगे उसमें आकर खुद भस्म होते हैं, इसमें क्या दोष है आग का? याद रखो, जब तक मेरे पास ताकत है तब तक मुझे कोई छू नहीं सकता। समर्थ को नहीं दोष गोसाई, रवि पावक सुरसरी की नाई। जीतन, नाटक शुरू होने जा रहा है। देवधर, जब तक मैं नहीं चाहूंगा मेरे इस इलाके में कहीं मक्खी नहीं भनक सकती। जीतन, लौका का जो नाटक शुरू हुआ है। देवधर, समझो खत्म हो चुका। जीतन, अभी तो नाटक शुरू हुआ है। देवधर, होने दो, तुम्हें तो दान दक्षिणा मिल गई, वही मैं देख रहा हूं, वहां अंधकार में, अंधकार में अंधकार। देवधर, फिर देखना क्या है? जीतन, अंधकार। देवधर, उसे देखने की क्या जरूरत, आंखें बंद कर लो, अंधेरा ही अंधेरा है। जीतन, आंखें खुली रहने से ही अंधेरा दिखता है, उसे आंख की रोशनी ही देख सकती है। देवधर, क्या मेरी आंख में, आंखों में रोशनी है, अंधेरा उसी से प्रकाशित हो रहा है, उसी का नाम सत्ता है। अंधे को अंधकार नहीं दिखाई पड़ सकता। देवधर, जीतन, जीतन, अंधेरे के पीछे जो सत्ता है वह प्रकाश की है। यह अनुभव मैंने विश्वामित्र बनकर किया। लौका, जब डोम के हाथों बिक रहा था तब मैंने उसकी आंखों में देखा। देवधर, लौका नहीं, राजा हरिश्चंद्र बिक रहा था। जीतन, हम सब हरिश्चंद्र हैं तुम्हारी सत्ताधारी राजनीति में। वहां राजा इंद्र एक था, यहाँ राजा इंद्र असंख्य है। पुलिस अफसर, नेता, पूंजीपति, दलाल, कुंडा, यही है तुम्हारी राजनीति, वह अंधकार। देवधर, चुप रहो, खिंचवा लूंगा जुबान। चारों ओर से गांव के लोग घिर आते हैं। माई आती है। देवधर, तुम सबके दिमाग ठीक करना मेरी जिम्मेदारी है। जीतन, हाँ, हमें अपनी सारी जिम्मेदारी आपको दी थी।
अब वही हम वापस लेना चाहते हैं। देवधर, हम माने तुम, हम माने लौका, गांव के लोग, हम माने हम सब लोग। देवधर, हम माने मैं। माई, क्या कहा? फिर से तो कह रहे, देखूं तो कैसी है तेरी जबान। जानता है मैं का मतलब? उसका मतलब है जागना और जो चारों तरफ है उसका गवाह बन जाना। आ देख अंधेरा। देवधर, यह अंधेरा नहीं रोशनी का अभाव है। माई, रोशनी किसने बुझाई? देवधर, मैं नहीं जानता। फिर क्या कहता है? मैं मैं जैसे भेड़े चिल्लाए मैं मैं। देवधर, चुप रहे। माई, अच्छा बोल क्या बोलता है? देवधर सहसा, देखो भाई जैसा नाटक हो रहा था होने दो, रंग में भंग मत करो। जनता नाटक देख रही थी, नाटक होने दो या जनता का नाटक। जीतन, यह नाटक तुम्हारा बनाया हुआ है। सत्ताधारी राजा ने पंडित से कहा, धर्म का नाटक रचो। प्रजा सत्य की परीक्षा देती रही, तुम बैठे मौज करो। राजा ने अपने दरबारी पंडित से कहा, लिखो मेरी कहानी, वही हो गया इतिहास। राजा ने आज्ञा दी, ऐसा शास्त्र रचो जिसमें नर्क और स्वर्ग हो, पाप और पुण्य हो, पूर्व जन्म का कर्म फल हो, भय हो, आतंक हो, नीचा ऊंचा हो, ऊंचा हो नीचा। देवधर, यह लौका की जुबान बोल रही है, मैं अब चुप नहीं रहूंगा। जीतन कहता है। देवधर, यह अधर्मी है, धर्म के नाटक में विघ्न डालता है, नाटक को पूरा नहीं होने देता। नाटक के अंत में हरिश्चंद्र को स्वर्ग मिलेगा, स्वर्ग पाने के लिए अनेकों कष्ट सहने पड़ेंगे, यही तो बात है। यह कुछ समझता नहीं और लोगों के समझने नहीं देता। सोचने की बात है, वर्तमान में बिना दुख झेले, बिना चरित्र की परीक्षा लिए सुंदर भविष्य कहाँ से आएगा? इस दरिद्र पृथ्वी पर स्वर्ग लाने के लिए प्रजा की तपस्या जरूरी है। हंसना, नाटक के अंत में मेरी मेरा ही पार्ट है, मतलब मुझे से नाटक का अंत होगा। जनता मेरे पार्ट को देखना चाहती है। धन्य हो हरिश्चंद्र, तुम सत्य की परीक्षा में विजयी हुए। बैठो पुष्पक विमान में, सीधे स्वर्ग जाओ। देवता प्रसन्न है, मैं अति प्रसन्न हुआ। हे नरश्रेष्ठ, क्षमा हो, मुझे मोहवश भ्रम हो गया था कि तुम इंद्रासन लेना चाहते हो। जीतन, पर इस नाटक का यह अंत नहीं है। लोग हंस पड़ते हैं। देवधर, तुम लोग नाटक के साथ मजाक करना चाहते हो? परंपरा का जो जरा भी तोड़ा मरोड़ा तो जेल की हवा खानी पड़ेगी। जीतन, तुम्हारी इसी राजनीति से लोगों को घृणा हो चुकी है। देवधर, राजनीति शक्ति है, यहाँ की प्रजा हमेशा शक्ति की पूजा करती है। जीतन, प्रजा अब खुद शक्ति बन रही है, लोग जाग रहे हैं। देवधर, कौन जगा रहा है उन्हें? गांव के लोग। हमारे दुख हमें जगा रहे हैं, तुम्हारे चरित्र हमें समझा रहे हैं। देवधर, बहकावे में मत आओ, तुम्हारे लिए हमेशा हमने लड़ाई लड़ी है। गांव के लोग, अब हम खुद अपनी लड़ाई लड़ना चाहते हैं। जीतन, सुनो सत्यनारायण की कथा। देवधर, शक्ति हमेशा ऊपर के लोगों के हाथ रही है, नीचे का सारा रक्त युगों से ठंडा हो चुका है, तभी वहां भाग्य है, धर्म है और न जाने कितनी कितनी कथाएं दबी हुई उस बर्फ की धरती में। जीतन, वह बर्फ पिघल रही है, चोटियां ढह रही हैं। अब तक मैं समझता था जब तक राज्य है तब तक राजनीति रहेगी, पर अब पता चला जब तक मनुष्य है, छोटा बड़ा ऊंचा नीचा, तब तक रहेगी यही राजनीति। जिस दिन एक असहाय ने घुटने टेकर आंखों में आंसू भरकर दृश्य से अदृश्य की ओर देखा, उसी दिन जन्म हुआ ईश्वर का और वहीं से पनपी पहली राजनीति धर्म की। इसी में एक हुआ इंद्र, बाकी हुए सब हरिश्चंद्र। देवधर, क्या क्या बकता है यह?
गपोले, देखो ना आप सोने के हाथ लगाते हो मिट्टी क्यों हो जाती है, आप बातें पक्की करते हो पर कच्ची क्यों हो जाती है। देवधर क्रोध में, बदमाश, विश्वासघाती, मुझे यह पता नहीं था कि तुम लोग मेरी ही आस्तीन के सांप बन जाओगे, पर मुझे तुम जैसे लोगों की कोई चिंता नहीं, चिंता है केवल उस लौका की जिसके पास ना धन है ना कोई साधन है, लोग उसके प्रभाव में क्यों हैं। जीतन, सुनो सत्यनारायण की कथा। देवधर, लौका को बुलाओ, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। गोपोले, हरिश्चंद्र शमशान पर मिलेगा, इंद्र के भेष में जाइए। देवधर, सुनो सुनो, जब तक हमें परीक्षा लेने की शक्ति है और तब तक, और जब तक तुम सब में परीक्षा देते रहने का धैर्य है, हम रहेंगे, सदा रहेंगे, रूप बदलते रहेंगे, जीतन और लौका बनकर आएंगे। बोलो अब तुम लोग किधर हो? जीतन, तुम किधर हो? देवधर, इधर या उधर होना तुम्हारी किस्मत है, मैं हूं बस, लोग होते हैं, मैं हूं। गांव के लोग, सुनो सत्यनारायण की कथा। पांचवा दृश्य समाप्त, छठा आरंभ। लोग गाते हैं, रंगा, अब तुम नहीं चढ़े रह सकते पीठ पर हमारी, बोझा तुम्हारा ढोकर मन में आग लगती है, गहरी चोट लगती है। गांव के लोग, जब भी तुम्हारा चेहरा होता है अब अपने सामने, देख उसे अब हमको गहरी चोट लगती है। रंगा, तुम समाज के उजले आंगन में हो अंध अंधेरे, हम परिवर्तन लाएंगे। गांव के लोग, मंजिल है पांव के नीचे, प्राणों में तूफान, हमने तय कर लिया है कि हम परिवर्तन लाएंगे। रंगा, पैदा होने पर तो कोमल होता है हर चेहरा, लेकिन मरने के करीब वह पत्थर हो जाता है, विध्वंस गाता है। गांव के लोग, कोमलता निर्मलता ही है जीवन की पहचान, जड़ता और पशुता की तो विध्वंस गाता है। रंगा, बिना सवारी के ही पानी ने नापे रास्ते, बस्ती से लेकर जंगल तक है गाती जलधार। गांव के लोग, हर अभाव को सहकर भी पानी से पानी ने खोजे रास्ते, शीश उठाओ आगे आओ, तुम हो पानीदार। गपोले, और चौप करो चौप, कीप कोयट, मतलब अंग्रेजी में चुप रहो। बताओ भला कहाँ चल रहा था हरिश्चंद्र नाटक, कहाँ खोल दिया दूसरा नाटक। अब यहाँ से झटपट हो रफू चक्र, नाटक का अगला पर्दा उठ रहा है घन चक्कर। कहाँ राम का राम रामायण, कहाँ चल चना चबायन। देखिए ना, अपने हरिश्चंद्र का बेंच दिया डोम के, हरिश्चंद्र को बेच दिया डोम के हाथ, शैव्या महारानी को भेज दिया पुतरिया के साथ, और यहाँ आपस में फुटबॉल का मैच खेल रहे हैं। रंगा गोपोले को खींच कर ले जाता है। रंगा, कीजिए कृपा नारद मुनि, यहाँ से चलिए जी, सत्यनारायण की कथा पर आगे बढ़िए जी। छठा दृश्य समाप्त, सातवां शुरू। पुतरिया का कोठा, लोग बैठे हैं, संगीत और नृत्य चल रहा है। मेरे जोवन में लाल जाड़े, बहुत खरे हो महाराज रे। पहला, वाह दाताराम क्या बात है। दूसरी दूसरा, जैसा रूप वैसा ही कंठ। तीसरा, साक्षात बम भोले से भेंट हो गई। चौथा, पूरी काशी गमक रही है। पांचवा, अरे वह नई मूर्त किधर है। पहला, गुरु हम तो घर पर घर माँ भांग का रगड़ा लगावत रहते, अचानक मालिक पर नजर पड़ गई, तब से हो गए यहाँ।
वही मसल है आके पिंजरे में अब तो फंसा पुराना चंडूल, लगी मालिक की हवा दुम हिलाना गया भूल। पांचवा, फिर वही पचड़ा, चंडूल का दुखड़ा, वह नया माल किधर है? पतुरिया फिर गाती हुई नाचने लगती है। बाईं तरफ अकेला रोहित दिखता है। रोहित स्वागत, मैं क्या देखने को बाहर निकला हूँ? क्या कहीं कुछ बदल गया? बाहर क्या अपने आप को ही देखना चाहता हूँ? क्या मैं अब भी अपनी माँ की कोख माँ को देख सकता हूँ? बढ़ता है, कोठे की सीढ़ियों पर चुपचाप खड़ा हो जाता है। बाहर से वही भांग वाला आता है। भांग वाला, अरे तू कौन है बे? रोहित, आप कौन है? भांग वाला, तू कहाँ से आ गया दाल भात में मूसल चंद? वह कहाँ है रा, रानी हरिश्चंद्र? रोहित, ए कायदे की बात कर। भांग वाला, भाई तुम जीते हम हारे, माफ करो अब आगे पैर बढ़ाऊं। रोहित, आप हैं कौन, यहाँ क्या चाहिए? भांग वाला, मैं तो भाई शून्य हूँ, मुझे अब कुछ नहीं चाहिए, वह मेरे पेट में है, मगर वह जो वह जो आई है नई बाई, उसे छैला ने बुलाई। पुतरिया ताली बजाती है, भांग वाला बढ़ता है। भीतर से साज श्रृंगार किए हुए शैव्या निकलती है। पुतरिया, दर्शन कर लो दाताराम, सब जय हो जय हो शंकर भगवान की, काट दे लहासी, बाबा विश्वनाथ काशी, भांग वाला मैं चढ़ी जाऊं फांसी। पहला, फूल गेंदा की बगिया में जैसे सूरजमुखी, तारों के बीच जैसे खड़ी हो चंद्रमुखी, कहाँ भाई मुझे तो कुछ नहीं देखी, अरे आ, मेरी आंखों पर भी पर्दा पड़ गया, मेरे नैनों में जैसे जर्दा भर गया। भंगवाला, इतनी भी क्या चकाचौंध की कुछ सूझे ही नहीं, कुछ सुनाई भी नहीं देता। दूसरा, हेरी सुंदरी थोड़ा चलकर दिखाओ ना। शैव्या चलकर दिखाती है, कुछ गाओ, थोड़ा हंसकर फिर मुस्कुराओ। अरे यह क्या, कुछ नहीं दिखता ही नहीं, सुनाई भी नहीं पड़ता, आश्चर्य है। पहला, यह माल है या इंद्रजाल है, यह सब इसकी चाल है, पर भाई क्या गजब का माल है, बिना देखे बिना सुने जैसे हीरा पन्ना लाल है, क्या आज्ञा है स्वामिनी? शैव्या कहती है। पुतरिया, तुझे जाना है। भांगवाला, मेरे साथ। पुतरिया, पता है तुझे वहां क्या करना है? शैव्या, ग्राहक प्रेमी जी प्रेमी जो मांगेगा भरसक उसे देने की कोशिश करूंगी। पुतरिया, पर तुम तो अपने आप को पतिव्रता नारी कहती हो, वहीं रहूं। शैव्या, वही रहूंगी। कैसे? अपने पुण्य से। लोग हंसते हैं। पुतर पतुरिया, याद रखना प्रेमी ग्राहक को अगर कोई शिकायत हुई, शैव्या भरसक सब कुछ करूंगी, फिर भी दंड से नहीं डरूंगी। मैं बिकी हूं आपके हाथों, जो कुछ होना है होगा आपके हाथों। पतुरिया, सुन लो, न बीच में कहीं ऐसी आए तुम्हारा धर्म, वहां उसके पास न करना कोई शर्म। शैव्या भांग वाले के साथ चली जाती है। पुतरिया गाती हुई नृत्य करती है। छैला आता है, बड़े आवेश में बड़बड़ाकर बड़बड़ा रहा है। रोहित उसे रोकता है। छैला, खबरदार अगर मेरे सामने आया तो होगा गुनाहगार। रोहित, यहाँ शोर मत कीजिए। छैला, जानता है मैं कौन हूँ, डलवा दूंगा जिंदा आग में। रोहित, तो दंड लिखा है तेरे भाग में। दोनों में मल युद्ध होने लगता है। शैव्या दौड़ी हुई आती है और रोहित की रक्षा करती है। महफिल से लोग भागते हैं। पतुरिया, यह कैसा शोरगुल तकरार है? छैला, हटाओ इसे नजरों के सामने से, यह मक्कार है। पुतरिया इशारा करती है। शैव्या सामने आती है। छैला, यह क्या है सुंदरी और या माया, सारी रात इसे मुझे सारी रात इसने मुझे तड़पाया। पुतरिया, क्या हुआ? शैव्या, पता नहीं इन्हें क्या हुआ। छैला, आहा, सुनता हूं पर सुना नहीं जाता, देखता हूं पर देखा नहीं जाता, कुछ कौंध जाता है मेरी आंखों में, यह क्या है जो दस्तक देती है मेरी सांखों में।
सागर तट पर जैसे कोई मंदिर हो और उसमें यह चिराग जैसी चल रही है, मैं पतंग हूँ उस चिराग का, मैं चाहे जलकर भस्म हो जाऊं पर बुझाऊंगा इस चिराग को, मैं प्यासा सागर हूँ, तुझे छक कर पीऊंगा। धिक्कार है मेरे विलास को यदि मैं इस आंखों से पी न सका, मेरी सारी शक्ति जलते हुए रेत की ढू है, यदि एक क्षण का भी सुख न मिला, यह क्या है, मैं इसे छू तक नहीं सकता, लगता है मैं अपनी परछाई के पीछे दौड़ रहा हूँ। शैव्या, मैं यहाँ हूँ। पतुरिया बिल्कुल सामने खड़ी है, आपके कदमों में पड़ी है। छैला, झूठ है, बिल्कुल झूठ, मैं खड़ा हूँ अपने सामने, अब और अधिक अपने को सह नहीं सकता, जो है उसकी किसी भी तरह कह नहीं सकता। पतुरिया, फिर से देखो, यह रूपवती कामिनी है। छैला, कामिनी नहीं, मायाविनी है। रोहित, सावधान, यह मेरी माँ है, इसके चरित्र के विरुद्ध एक शब्द भी नहीं सुन सकता। छैला, पतुरिया दासी का चरित्र, हा हा हा। शैव्या, रोहित तू यहाँ से चला जा। छैला, दूर करो इसमें इसे मेरी आंखों के सामने से, किया है अपमान मेरे विलास का, मुझे चाहिए विलासिनी, नहीं चाहिए यह सन्यासिनी। पतुरिया, हाय हाय क्या किया। शैव्या, जो कहा मैंने किया, पर खुद इन्हें न जाने क्या हो गया, मैं क्या कहूँ क्या हो गया। छैला, खींच लो इसकी जुबान। रोहित, सावधान। छैला, फोड़ दो इसकी आंखें। रोहित, बस बस, भाग जाओ अगर जान प्यारी है, सह नहीं सक, सह नहीं सकता अब, और माँ ही प्राण प्यारी, और माँ ही प्राण प्यारी है। शैव्या, रोहित तू यहाँ से चला जा। रोहित, इस पतित विलासी के आगे से नहीं माँ। छैला, चुप रह बाचाल, मैं हूं तेरा काल। छुरा निकाल लेता है। रोहित, कायर मत बजा गाल। शैव्या, रोहित नहीं नहीं। छैला, पुतरिया के हाथों बिककर यह सती नहीं रह सकती। रोहित, जब तक कहीं एक पूत भी जिंदा है, माँ का सतीत्व अमर है। पतुरिया, चुप रह नादान। छैला, हमेशा के लिए मैं चुप करूंगा इसे। शैव्या, नहीं नहीं, जो दंड देना हो मुझे दो, मेरा लाल निर्दोष है, लो मुझे खत्म कर दो। रोहित, नहीं, माँ का अपमान हो मेरे सामने, धिक्कार है मेरे जीवन को। पतुरिया, अब तू यहाँ नहीं रह सकता। रोहित, मैं हूँ, रहूंगा जब तक मेरी करनी है, सब कुछ वहाँ है जहाँ मेरी जननी है। छैला, हा हा हा, अब यह किसी की नहीं है, केवल हमारी है, पाकर रहूंगा इसे, रूप की बलिहारी है, भींच ले अपना गला, तोड़ ले अपनी सांसें, भाग जा यहाँ से या फोड़ ले अपनी आंखें। पतुरिया, चला जा यहाँ से, इसी दम निकल जा। शैव्या, पुतरिया के सामने हाथ जोड़े, मैं बिकी हूँ, जो कुछ चाहो करो, मेरा मेरा पूत निर्दोष है। रोहित, जानता हूँ सारा रहस्य बहुत गहरे से। छैला, नफरत मुझे है तेरे चेहरे से। छैला रोहित की हत्या करता है। रंगा, हत्या करके चल दिया छैला चतुर सुजान, मूर्छित हो रानी गिरी देख पूत बेजान। शैव्या, नैना खोल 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 मेरे कुंवर कहनाई, आंखें खोल मुख से बोल, पूछे तेरी माई नैना खोल। रंगा, झकझोरे पुचकार कर रानी बारंबार, रोहित जब बोले नहीं रोबे हिचकारी मार, मूर्छा जागी कुंवर की जननी निरख उदास, अंतिम समय निहार के समझाए रोहितास। रोहित विलास के हाथों बिका हुआ वह मनुष्य नहीं, काला सर्प काला सर्प था, जैसे छुआ उसने मुझ में विष फैल गया उसके जहर का। मैं जाता हूँ पर रहूंगा तुम्हारी सांसों में, देखूंगा क्या अंत होता है देवताओं के दर्प का। पिता से कहना रोहित सुरपुर नहीं गया, स्वर्ग वह झूठा है, यहीं कहीं माटी में छिप गया, जिसे लोगों ने फूंका और लूटा है।
रंगा, कहते कहते कुंवर की हो गई बंद जुबान, प्राण तुरंत रोहितास के करते भय पयान। शैव्या, ऐसी विपदा में चला छोड़ बिलखती मोए, तेरे बिछुरन से कुंवर मातू कहाँ अब होए। रंगा, गिरी लाश पर जिस घड़ी रानी बेसुध मार, विश्व विप्र भेष धरकर मुनि बोले गिरा उचार। विश्वामित्र, प्राण पखेरु उड़ गए खाली पड़ा शरीर, अरी बावली किस लिए रोती हो दिलगीर। रंगा, रानी को समझाए कर मुनि ने पकड़ी राह, माँ को पर धीरज कहाँ रोई करके आहा। शैब्या, निठुराई कर मातू से लिया है मुख को मोड़, दगा लाल करके चला गया एकदम नाता तोड़। रंगा, छाती करके वज्र की रानी धीरज धार, कफन उठायो लाल को अपनी सारी फार। शैव्या, जनमत जाके रतन धन बांटो मोतिन हार, आप उसी को हो रहा कफन मिलन दुश्वार। रंगा, रानी शैव्या के रुदन को जब हरिश्चंद्र ने सुना, पहचान सुत की लाश को भूपति का भी धीरज छूटा। उस वक्त श्री हरिश्चंद्र के आंसू भी आए हैं निकल, लेकिन समझ कर्तव्य अपना नृप गए फौरन संभल। हरिश्चंद्र, ए स्त्री सुन मेरी बात, रोने धोने से तेरी नहीं जो उठे कुमार, आए तुझे देरी भई अब तक नहीं है कर दिया, मरघट का कर जल्दी अदा कर क्यों रही देरी लगा, बस बस देखती क्या पहले मेरा कर दे चुका। शैव्या, हाय किसके कर हो मांगते स्वामी, करो विचार, वह सुत रोहित आपका, मैं अर्धांगनी नार है, लाश बेटे की वहां रखी जाओ नेक निहार लो, अंतिम समय सूरत निरख मुख चूम कर पुचकार लो, बेटा तुम्हारा और कर मुझसे मांगते हो पिया। हरिश्चंद्र, जब तक मैं राजा था अवधपुरी का, तब तक तू रानी थी और सुत था प्राण समान, पर अब मैं खड़ा हूँ मरघट के मैदान, यह सुत नहीं मेरा, ना इसका मैं पिता, न नारी तू मेरी रही, बिकते अलग सब हो गए बातें गई संबंध की, सब बिके बिकते रहे, थी यही उसकी माया, जो बिक गया बाजार में अब कहाँ उसमें दया, तुम करो उसकी किया क्रिया, यह तुम्हारा काम है, मरघट का हूँ गुलाम मैं, शव से भी कर लेना मेरा काम है। शैव्या, कर देने को जो टका होता मेरे तीर, कफन उठाती किस लिए साड़ी अपनी चीर, मैं भी बिकी हूँ सुनो ए पिया, जो बिकी थी उसी ने यह सब कुछ किया, बेचकर हमने अपने ये ढाया सितम, गंग में फूल सुत का बहा लेने दो, हाल ये मेरे इतना ही करिए करम। हरिश्चंद्र, जब तलक कर वसूली पाए न हम, गति क्रिया इसकी करने न देंगे तुझे, राजधन धाम जिसके लिए तज दिया, सो टके पर डिगाना न होगा धर्म, सब सुयश पुण्य होता मेरा नष्ट है, अपने मरघट नियम को जो तोड़ूं जरा। शैव्य, आधी साड़ी तो सुत के कफन में लगी, आधी साड़ी से अपना ढके हूँ बदन, जिससे कट जाए दोनों की विपदा, पुरुष आप ही दें बता अब करूं क्या जतन। फूल गंगा में बह जाए मेरे प्रभु हो पड़े आपका भी ना जूठा परन।
हरिश्चंद्र, करके बदले में साड़ी मुझे फार दे, बस बचा है मेरे पास एक ही जतन, देखो किसके बल में खड़ा है निराधार नीला गगन। रंगा, पुरुष वचन सुन के तिया खुले गगन मन के द्वार, आदि की आधी दई साड़ी रानी फार। इंद्र, धन्य हरिश्चंद्र, पूरी हो गई परीक्षा, सतधर्म में तू पूरा गया है उतर, जब तलक नभ धरा सूर्य सूर्य और चंद है, सत्यवादी रहे नाम तेरा अमर, स्वर्ण जाओ स्वर्ग जाओ। हरिश्चंद्र, नहीं चाहिए मुझे झूठा स्वर्ग, मैं मरूंगा इसी धरती पर सबके साथ, हर समय तूने हमें बेचा है झूठे शब्दों के बाजार में, स्वर्ग की लालच दिखा के। देवधर, अरे अरे यह कहाँ है नाटक में? हरिश्चंद्र, यह नाटक तुम्हारा था जिसमें हरिश्चंद्र को स्वर्ग भेजने का झूठा अभिनय किया गया था। यह है सत्यनारायण की कथा जहां हरिश्चंद्र सब कुछ भोग कर अपनी पृथ्वी पर खड़ा रहता है। देवधर, बंद करो बकवास, सत्य की परीक्षा में सफल होकर हरिश्चंद्र स्वर्ग गया, नाटक खत्म हुआ। लौका, सुनो हरिश्चंद्र का संवाद, ना मैं अमर हूं ना ही मैं स्वर्ग गया, जीवन भर नरक की आग में जलकर दी अपने चरित्र की परीक्षा, तुम कहते हो मैं सफल हो गया सत की परीक्षा में, पर मुझ में कल फिर परीक्षा दे पर मुझे कल फिर परीक्षा देनी होगी अपने सत की, और आज का परीक्षा फल कल नहीं आएगा काम, इसलिए मुझे यहीं होना होगा कल की परीक्षा के लिए, यहीं रहना होगा कल की परीक्षा के लिए। देवधर, तेरी जुबान खींच लूंगा, भोली भाली जनता को गुमराह करना चाहता है। लौका, जब तक स्वर्ग में इंद्र है हरिश्चंद्र को यहीं पृथ्वी पर रहना होगा। देवधर, असली हरिश्चंद्र स्वर्ग गया। लौका, जिस स्वर्ग में तुम्हारा इंद्रासन है वहां हरिश्चंद्र का स्वर्ग नहीं है। देवधर, यह किसने कहा, यह कहाँ लिखा है? लौका, अब तक सब कुछ इंद्र ने कहा था, अब हरिश्चंद्र कहता है। चलो इंद्र, अब तुम अपने सत्य की परीक्षा। देवधर, ऐसा कह नहीं सकता वह हरिश्चंद्र। लौका, हरिश्चंद्र सदा अपने सत्य की परीक्षा देता और तुम परीक्षा लेते रहो लेते रहो। मैंने इस नाटक में राजा बनकर देख लिया, जब तक तुम हो हम केवल बनाए ही जा सकते हैं, अपने आप कुछ नहीं हो सकते, पर अब बनने और होने का मर्म हमें मिल गया। चुप रह जाना हमारे विरोध था, पर तुम उस भाषा को नहीं समझ सके। सत्ता है तुम्हारे पास, हम सब तुम्हारे हाथों के सिर्फ कठपुतले थे, या सारा नाटक तुम्हारा रचा हुआ था और तुम ही इसके सूत्रधार थे। चलो अब तुम्हें देनी होगी परीक्षा अपने सत्य की। रोहित जी कर खड़ा हो जाता है। रोहित, मैं अब तक मरा हुआ था इसके दिए हुए जीवन से, आज मैं जी गया अपने जीवन से। सुनो, अब तक हम जी रहे थे तुम्हारे अनुभव से, अब हम जिएंगे अपने अनुभव से। देवधर, सावधान, यह धर्म का नाटक है, सत्य की मर्यादा में रहो, नहीं तो भस्म हो जाओगे, सीधे नरक जाओगे। शैव्या, ये सारे शब्द तुम्हारे हैं, आप और भय तुम्हारी, श्राप और भय तुम्हारी शक्ति है। जीतन, सारी कथाएं तुमने बनाई और क्यों कैसे बनाई और क्यों कैसे बनाई, विश्वामित्र बनकर देख लिया। गपोले, ततो लीलावती कन्या कलावती तुंग ध्वजो राजा। रोहित, यह कथा झूठी है। लौका, चलो परीक्षा दो। जीतन, हम सब तुम्हारे साथ होंगे। गांव के लोग, अब कोई नहीं होगा इंद्र, कोई नहीं होगा विश्वामित्र, सब होंगे हरिश्चंद्र। लौका, पंचो, यही है सत्यनारायण की कथा। अब आरती होगी। भारत जननी तेरी जय हो विजय हो। युग युग से करते आए धर्म कथा कीर्तन, युग युग से सुनते आए ऋषियों के प्रवचन, चिर रहस्य में डूबे धार्मिक उपदेशों के, किंतु नहीं बदला है जन गण का जीवन। सोचो फिर कैसे यह जीवन अभय हो, भारत जननी तेरी जय हो विजय हो। धर्म रहस्य है नहीं, धर्म है सजीवन, सत्य है वही जो जी सका वह यह जीवन। अन्न धूप माटी के पूत हम सनातन, नव विहान सब समान प्राण सब सदैव हो। भारत जननी जय हो तेरी जय हो विजय हो। पर्दा गिर जाता है। इसी के साथ नाटक का समापन होता है।